Axle Tips & Tricks Part 4 इसमें हम देखने वाले हैं कि Serial Number कैसे आइड करना है यहां पर लिखते है Serial Number 1, 2 फिर हम एंटर दबागे 3 लिखते हैं तो इस तरीके से इसका pattern बन जाएगा pattern बनाने के बाद यहां पर click करते हैं double तो यह सारे के सारा नीचे तक चला जाएगा तो हमारे पास जो total rows हैं हमारे पास 100 Serial Number तक जाना था मैं इसको Ctrl Z करता हूँ और यहां पर दुबारा से देखते हैं कि दूसरा तरीका क्या है Serial Number को लिखने का 1 यहां पर लिखती है एंटर मारा equal to this cell plus 1 ऐसे लिखते हैं तो इस तरीके से यह पूरा formula नीचे कर दिया तो जैसे जैसे आगे जाता जाएगा सारा plus 1 होता जाएगा दूसरा तरीका यह हो गया और एक और important तरीका है जो sequence वाला formula है हमने यहां पर equal डालने के बाद sequence लिखने है sequence लिखने के बाद tab दबा के 100 चाहिए तो 100 लिखके enter कर देना है तो यह 100 तक हमारा पूरे का पूरा बन जाएगा यहां पर एक और तरीका यह अगर हमने serial number 123 के बजाए roman लिखने हो यानि के यह हो गया यह हो गया ठीक है यह हो गया यह हो गया roman लिखने हो तो हम क्या करते हैं यहां पर इसको drag करते हैं तो देखें 12345 पूरा pattern नहीं बन रहा तो उनको करने की बजाए हम यहां पर equal to लगाते हैं roman लिखते हैं लिखने के बाद इसके अंतर लिखते हैं row row लिखने के बाद bracket बंद minus one bracket बंद करने के बाद enter करते हैं तो यह roman आ जाता है इसको double click करते हैं तो यह देखें सारा नीचे तक roman लिखा जाएगा 100 तक तो आप इस तरीके से roman को भी serial number के तोर पर यूज़ कर सकते हैं next please